आज के वीडियो में आपको मैं प्याज के ऐसे अज़ुक उपाय बताऊंगी जिसको जानके आप भी हैरान हो जाएंगे प्याज खाने को स्वादिश बनाने का काम तो करता ही है साथ ही ये एक बहतरिन औशदी भी है भोजन के साथ सलाद के रूप में खाया जाने वाला कच्चा प्याज हमारे स्वास के लिए बहुत अच्छा होता है सैंड्वेश सलाद या फिर चार्ट प्याज सभी के स्वाद को दुगना करता है चलिए फ्रेंड्स अब हम बताते हैं कि प्याज को किस किस तरह आप यूज कर सकते हैं स्टेल के बरतन को चमकाने के लिए प्याज का रस और सिरका यानी विने का इनको equal quantity में लेकर स्टिल के बर्तनों फे स्क्रब करने से आपके बर्तनों में shining आ जाएगी मदुमक्खी के डंग से बचाए यदि आपको कभी अचानक मदुमक्खी काट ले तो आप घवराईए नहीं प्याज के रस को तुरंत ही उस जगा पे लगाए और देखेंगे कि आप थोरी देर में ही आपको उस पेन से relief मिल जाएगा मुहासों से मुक्पी पाने के लिए प्याज के रस को आप पानी में मिलाकर मुहासे पर लगाने से आपके जो मुहासे हैं वो दूर हो जाएंगे सूखे दाख हटाने के लिए ग्रिल पर अक्सर खाने का सूखा दाख लग जाता है तो उस पर आप याज का टुकरा रगर दे इससे जो आपकी ग्रिल है वो साफ हो जाएगी जंग को हटाने के लिए लोहे की किसी चीज या फिर चाकू पर यदि जंग लग गई हो तो उस पर प्याज काट कर रगर दीजे जंग से छुटकारा मिल जाएगा किचिन का एक्जॉस फेन क्लीन करने के लिए किचिन का एक्जॉस फेन या फिर चिमनी गंदी हो गई हो तो उसे क्लीन करने के लिए प्याज में बेकिंग सोडा लगा कर सफाई करें जलन से बचाए यदि शरी का कोई भी अंग जल गया हो तो आप उस पे प्याज का रंस तुरंत लगाने से जलन कम होती है क्योंकि प्याज में एंटि बैक्टेरियल गुन होने के कान ये इंफेक्शन को रोपता है और साथ में आपको दर्ज से भी राहत मिलती है कुटा काट लेने पर काटी हुई जगा पर आप प्याज को पीस कर शेहत के साथ मिलाकर लगाने से विश्ट का प्रभाव कम हो जाता है काटे को असानी से निकाले अगर पैर में काटा चुप जाए और निकलने में दिक्कत हो रही हो तो आप प्याज का रस उस जगा पर लगा कर पटी बान ले और फिर कुछ देर बाद काटा असानी से निकल जाएगा हेर फॉल की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए प्याज के रस को बालों की जड़ों में लगाने से बालों का तूटना और जड़ना कम होता है ये बालों में होने वाली जूसे भी बचाता है हफते में दो से तीन बार प्याज के रसका यूस करें इसे जो आपके बाल हैं वो स्ट्रॉंग और हेल्दी बनेंगे अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए हमारी जैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू